दिनेश कार्तिक की धमाकेदार पारी की दम पर टीम इंडिया ने निदाहास ट्रॉफी के फाइनल मैच में बांगलादेश को हरा दिया है कार्तिक ने 8 गेंडों पर 29 रनों की विस्फो टक पारी खेल कर एक समय मुश्किल में चल रही भारतियर टीम को चार विकेट से कर रही टीम इंडिया को रोहित शर्मा 56 ने मजबूत शुरुवात दिलाई लेकिन उनका विकेट गिरने के बाद भारतियर टीम मुश्किल में आ गई थी आखिरी गेंड तक चले इस मैच में कार्तिक ने भारत को जीत तक पहुँचाया आखिरी ओवरों का रोमांच पर पहुच गए थे और तीसरे अंपार ने उन्हें नौट आउट दिया इसी ओवर की आखिरी गेंड पर एक बार फिर पांडे रन आउट होने से बचे इस बार भी तीसरे अंपार ने नौट आउट का फैसला दिया वही अठारहवे ओवर में मुस्ताफिजूर रहमान ने पांडे को आउट किया ओवर की पहली पांच गेंडो पर विजय शंकर एक भी रन नहीं बना पाया और पांडे पर बड़ा शौट खेलने का दबाव बना इसी कोशिश में पांडे अपना विकेट गवा बैठे मुस्ताफिजूर के इस ओवर ने बांगलादेश को मैच में मजबूती से खड़ा कर दिया Link to post URL equals http colon slash slash www.cricketcountry.com slash high slash news slash rohit dash sharma dash becomes dash 3rd dash indian dash 2 dash complete dash 700 dash t20 dash runs dash 693904 Link to post 19-way over में दिनेश कार्थिक फ्रीज पर आय और रुबेल हुसेंग की पहली ही गेंड पर चक्का जर दिया दूसरी गेंड पर कार्थिक ने लॉंग ओन पर शांदार चोका लगाया भारतिय फैंस के बीच एक बार फिर उत्साह का माहौल बन गया तीसरी गेंड पर धमाकेदार चक्के के साथ कार्थिक ने स्टेडियम में धमाका कर दिया चौथी गेंड डॉट रही जिसके बाद अगली गेंड पर कार्थिक ने दो रन चुरा लिये आखिरी गेंड पर चोके के साथ कार्थिक ने ओवग खत्म किया बीसमें ओवग में भारत को जीत के लिए बारह रनों की जरूरत थी आखिरी ओवग कप्तान शाकिब ने सौम्य सरकार को दिया स्ट्राइक पर शंकर थे पहली गेंड वाइड रही साथ ही मुश्फिकुर ने शंकर को रन आउट करने का मौका भी गवा दिया जो ख्रीज से काफी बाहर निकल गए थे दूसरी गेंड पर शंकर ने एक्स्ट्रा कवर पर खेल कर एक रन लिया और कार्थिक को स्ट्राइक दी कार्थिक दूसरा रन लेने की सोच रहे थे लेकिन शंकर ने मना किया अगली गेंड पर सिंगल लेकर कार्थिक ने फिर से स्ट्राइक शंकर को दे दी तीन गेंड और नौरान शंकर ने बड़ी खुबसूरती से थर्ग मैंग की तरफ दोनू फिल्डरों के बीच से चौका लगा दिया अगली गेंड पर एक और बड़ा शॉट लगाने की कोशिश में शंकर कैच आउट हो गए चून की बल्लेवाजों ने क्रीज बार कर ली थी इसलिए आखिरी गेंड पर कार्तिक स्ट्राइक पर आए एक गेंड पर पांच रनों की जरूरत थी और कार्तिक ने शांदार चका लगा कर भारत को निदाहा स्ट्रोफी जिताई निदिहास् टरॉफी फाइनल – कार्टिक्त के हवाई चको ने बानगलादेश को चटाए धूल भारत का सीरीज पर कबजा निदिहास् ट्रॉफी के फाइनल और बेहद रोमान्चक मैच में भारत ने बानगलादेश को चार विकेट से हराकर खिताब पर कबजा कर लिया दिनेश कार्थिक के महेत्वपूर्ण 28 रन की बदौलत भारत ने यह मुकाम हासल किया हालांकि आखिरी दो ओवर शेश रहते मैच बांगलादेश के पाले में था जिसे दिनेश कार्थिक ने आखिरी गेंट पर छक्का मार कर चीन लिया निदहास के फाइनल मैच में पहले बल्लेबाजी करने उतरी बांगलादेश ने निर्धारित बीस ओवरों में 166 रन बनाए जिसमें बांगलादेश के सब भीर रहमान, सथातर का एहम योगदान रहा पैटिंग करने उतरी भार्तियर टीम की शुरुवात काफी औसत रही जिसमें रोहित शर्मा का अर्धशतक शामिल था रोहित के आउट होने के बाद बांगलादेश भारत पर हावी होते दिखाई दिया आखिरी दो ओवर का रोमांच जिसमें 19 में ओवमे कार्तिक के दो चकों और दो चौकों की बदौलत कुल 22 रन बने आखिरी ओवमे भारत को जीत के लिए 12 रन चाहिए थे लेकिन शंकर की लचा बैटिंग को देखकर मैच हारने का संकट भारत पर था आखिरी दो गेंदों पर जीत के लिए 5 रन की जरूरत और शंकर कैच देकर चलते बने उसके बाद विकेट पर दिनेश कार्तिक थे और जीत के लिए 5 रन चाहिए थे जानिये ऐसे क्रिकेटर्स के बारे में जो है अपनी बीवी के दूसरे पती हसीन अभी मेरे पैसों का इस्तेमाल चाहिए